Hello everyone, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस वीडियो में हम देखेंगे 2019 में बहुत सारे कंट्री ऐसे हैं जहां पे इलेक्शंस हुए, नए प्राइम मिनिस्टर बने या नए प्रेसिडेंट बने। कई कंट्रीज़ में जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो प्रेसिडेंट के पास होती है और कई कंट्रीज़ में प्राइम मिनिस्टर के पास होती है। जैसे रशिया में प्रेसिडेंट के पास है एग्जीक्यूटिव पावर। रशिया में भी प्रधानमंत्री होता है लेकिन उसके पास पावर नहीं होती। इंडिया में उल्टा है, इंडिया में एग्जीक्यूटिव पावर प्रधानमंत्री के पास होती है। तो इसी तरह से हम देखेंगे कि जो विदेशी जो ये कंट्रीज़ हैं इनमें कौन नए प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर बने पिछले 6 महीनों के अंदर। So let's start the video. और भी अगर कोई इंपॉर्टेंट तथ्य हुए तो मैं साथ साथ बताता चलूंगा जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ब्राजील के राष्ट्रपति बने हैं Jair Bolsonaro. Jair Bolsonaro Michel Temer के बाद बने हैं ये। और ब्राजील का एक शहर है रियो, जहां पे 2016 के समर ओलंपिक्स हुए थे। ओलंपिक खेल 2016 के रियो में हुए थे और रियो को वर्ल्ड कैपिटल ऑफ आर्किटेक्चर यानी वास्तुकारिता की राजधानी डिक्लेयर किया गया है 2020 के लिए। World capital of architecture. Congo के राष्ट्रपति हैं फेलिक्स शीसेकेडी। फेलिक्स, टी का उच्चारण नहीं किया जाएगा, शीसेकेडी। फेलिक्स याद रख लो, इतना काफी है। अब यहां पे लिखा है कोंगो, तो कोंगो का मतलब है रिपब्लिक ऑफ कोंगो, ठीक है। कोंगो देश जब हम बोलते हैं कोंगो मतलब रिपब्लिक ऑफ कोंगो, और इसकी कैपिटल है ब्राजाविल। ब्राजाविल। एक कंट्री और है जिसको बोलते हैं डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो, और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो का पुराना नाम था जायरे। इस देश को पहले जायरे बोलते थे, ZAIRE। इसकी कैपिटल है किनशासा। तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। कोंगो की कैपिटल है ब्राजाविल और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो की है जायरे, इसको पहले बोलते थे, और कैपिटल है किनशासा। और कोंगो को हम रिपब्लिक ऑफ कोंगो भी बोलते हैं, यानी कि दो कंट्री हैं, रिपब्लिक ऑफ कोंगो और Democratic Republic of Congo. I hope it's clear. Venezuela के अभी प्रेसिडेंट है निकोलस मादुरो, लेकिन अमेरिका और यूरोप उन्होंने कहा है कि हम प्रेसिडेंट इनको नहीं मानते, हम प्रेसिडेंट मानते हैं जुआन गुआइडो को। क्लियर। लेकिन रशिया सपोर्ट कर रहा है निकोलस मादुरो को। तो वेनेजुएला में इस वक्त दो दो राष्ट्रपति हैं, एक जो वहां पे चुने गए हैं जिनका नाम है निकोलस मादुरो, लेकिन प्रॉब्लम यह है अमेरिका और यूरोप बोल रहे हैं कि निकोलस मादुरो जो हैं वो लोकतंत्र की एक स्वस्थ प्रणाली से नहीं चुने गए हैं, उन्होंने इलेक्शन को फज किया, करप्शन हुआ, तो असली प्रेसिडेंट जुआन गुइडो हैं, ये अमेरिका और यूरोप कह रहा है। वेनेजुएला की कैपिटल है काराकास। मादागास्कर के प्रेसिडेंट बने हैं नए आंड्रे राजोलिना।
Andry Rajoelina. El Salvador के प्रेसिडेंट हैं नईब बुकेले। एल सल्वाडोर की कैपिटल है San Salvador, San Salvador. Argentina के प्रेसिडेंट बने हैं मॉरिसियो माक्री, मॉरिसियो माक्री। अर्जेंटीना की कैपिटल ब्यूनस आयरस है, जहां पे 2018 के यूथ ओलंपिक्स हुए थे, यूथ ओलंपिक्स। नाइजीरिया, नाइजीरिया के राष्ट्रपति बने हैं मुहम्मदू बुहारी, मुहम्मदू बुहारी। और नाइजीरिया के एक व्यक्ति और आपको याद रखने हैं जिनका नाम है मोहम्मद तिजानी बंदे। ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट बने हैं, संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष। नाइजीरिया की राजधानी है अबुजा। अफ्रीकी देश सेनेगल के नए राष्ट्रपति बने हैं मैकी साल और सेनेगल की कैपिटल है डाकार, जहां पे 2022 के यूथ ओलंपिक खेले जाएंगे। कजाकिस्तान के अब तक सिर्फ एक ही राष्ट्रपति थे, ठीक है, बहुत लंबे समय से, जिनका नाम था नूर सुल्तान नजरबायेव, नूर सुल्तान नजरबायेव। अब कजाकिस्तान ने इनको सम्मानित करने के लिए अपनी राजधानी का नाम अस्ताना से पलट के कर दिया है नूर सुल्तान। तो नूर सुल्तान के बाद कजाकिस्तान के इतिहास में उनके दूसरे प्रेसिडेंट बने हैं Kassym Jomart Tokayev, KJT, Kassym Jomart Tokayev. Comoros, Comoros एक कंट्री है जिसकी कैपिटल है मोरोनी, मोरोनी। तो कोमोरोस अजाली असुमानी बने हैं यहाँ के नए राष्ट्रपति, अजाली असुमानी। स्लोवाकिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनके इतिहास में पहली बार एक महिला है जो प्रेसिडेंट बनी है। इनका नाम है जुजाना कापुतोवा, जुजाना कापुतोवा। और स्लोवाकिया की कैपिटल है ब्राटिस्लावा। सेशल्स, सेशल्स के प्रेसिडेंट बने हैं डैनी फॉर। ये इंडिया भी आए थे last year, Danny Faure. Seychelles Bharat को गिफ्ट कर रहा है अजम्पशन आइलैंड, अजम्पशन आइलैंड, जिसे भारत अपनी सेना हिंद महासागर में, इंडियन ओशन में लगा सके, अजम्पशन आइलैंड के ऊपर। सेशल्स की कैपिटल है विक्टोरिया। यूक्रेन, यूक्रेन के प्रेसिडेंट पेट्रो पोरोशेंको को हराकर नए प्रेसिडेंट बने कॉमेडियन और actor Volodymyr Zelensky, Volodymyr Zelensky. Ukraine की कैपिटल है किएव। पनामा के नए राष्ट्रपति बने हैं Laurentino Cortizo, Laurentino Cortizo. Panama एक सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है। इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट दोबारा बन गए हैं जोको विडोडो, इलेक्शन जीत गए, इससे पहले भी यही थे जोको विडोडो। ताइवान के प्रधानमंत्री बने हैं Su Tseng Chang, Su Tseng Chang. Taiwan की कैपिटल है ताइपी और ताइवान कंट्री को चाइनीज ताइपी भी बोलते हैं। स्वीडन के प्रधानमंत्री बने हैं स्टीफन लॉफेन, स्टीफन लॉफेन। मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जगन्नाथ।
प्रवीण कुमार जगन्नाथ। और मॉरिशस की कैपिटल है पोर्ट लुइस। डेनमार्क के प्रधानमंत्री मैट फ्रेडरिक्सन। डेनमार्क की प्रधानमंत्री बनी है Mette Frederiksen. Burkina Faso, Burkina Faso एक देश है और इसकी कैपिटल है Ouagadougou, OUAGADOUGOU, Ouagadougou. इसके प्राइम मिनिस्टर बने हैं क्रिस्टोफ जोसेफ मैरी डबेर। चलिए एक डिफिकल्ट सवाल पूछता हूं डेनमार्क से रिलेटेड। डेनमार्क जो है इसकी एक महिला है, वो अभी अभी यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम की चीफ बनी है नई, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, जिसका हेडक्वार्टर केन्या की कैपिटल नायरोबी में है, इसकी नई एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर यानी चीफ बनी है डेनमार्क की एक महिला, इनका नाम बताइए। फिजी के प्रधानमंत्री बने हैं Frank Bainimarama, Frank Bainimarama. Estonia के प्रधानमंत्री बने हैं जूरी रटास। एस्टोनिया की कैपिटल है टेलिन, जूरी रटास। पैलेस्टीन के प्रधानमंत्री बने हैं मोहम्मद शताया, ये काफी इंपॉर्टेंट है, Mohammad Shtayyeh. Prime minister of Guinea, जिसे रिपब्लिक ऑफ गिनी बोलते हैं, रिपब्लिक ऑफ गिनी जिसकी कैपिटल है कोनाक्री। और जो लोग नहीं जानते, कोनाक्री को वर्ल्ड बुक कैपिटल डिक्लेयर किया गया था यूनेस्को के द्वारा 2017 में। इस साल वर्ल्ड बुक कैपिटल कौन सी है 2019 में? शारजा। और 2020 में वर्ल्ड बुक कैपिटल है मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर। 2017 में कोनाक्री था वर्ल्ड बुक कैपिटल। ये रिपब्लिक ऑफ गिनी की कैपिटल है। इसके नए प्रधानमंत्री बने हैं इब्राहिम कसोरी फोफाना। हाइती भी एक कंट्री है, इसकी कैपिटल है Port au Prince, Port au Prince. इसके प्रधानमंत्री हैं Jean Michael Lapin, Jean Michael Lapin. Mali के प्रधानमंत्री हैं बाऊ बाऊ सीसे। माली की कैपिटल है बमाको। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री फिर से बन गई हैं शेख हसीना। इनकी पार्टी का नाम है आवामी लीग, और आवामी लीग पार्टी ने अभी अभी 70 साल पूरे कर लिए हैं, 70 एनिवर्सरी हुई आवामी लीग पार्टी की। बांग्लादेश के फादर जिन्हें बोलते हैं शेख मुजीबुर रहमान, ये उनकी बेटी हैं। मोहम्मद गजोनी, ये प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत गए हैं मॉरिशेनिया के। तो मॉरिशेनिया जो कंट्री है इसकी कैपिटल है नोआकचोट, नोआकचोट। और मॉरिशनिया में 60 साल के बाद चुनाव हुए। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री बने हैं Prayut Chan-o-cha, Prayut Chan Ocha. Papua New Guinea, इसको रिपब्लिक ऑफ गिनी से कंफ्यूज मत करना, ऑस्ट्रेलिया के पास है ये कंट्री पपुआ न्यू गिनी। इसके प्रधानमंत्री बने हैं जेम्स मरापे और इसकी कैपिटल है पोर्ट मोरेस्बी। मलावी के प्रेसिडेंट पीटर मुतारिका। मलावी के प्रेसिडेंट कौन है? पीटर मुतारिका और मलावी की कैपिटल है लिलोंगवे। साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट सिरिल रामाफोसा, हमारे रिपब्लिक डे जो हुआ था इस साल 70वां रिपब्लिक डे, उसमें चीफ गेस्ट थे। इनकी पार्टी का नाम है अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस। ये दोबारा साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट बन गए हैं। इसराइल के प्रधानमंत्री फिर से बन गए हैं बेंजामिन नेतन्याहू, बेंजामिन नेतन्याहू। चलिए एक कमेंट में लिख के बताइए किस देश की रूलिंग पार्टी है इस वक्त जिसका नाम है एन मार्श। एन मार्श कौन से कंट्री की रूलिंग पार्टी है? सो ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने सारे इंपॉर्टेंट Presidents और प्राइम मिनिस्टर कवर किए वर्ल्ड में जो नए बने हैं पिछले 6 महीनों में। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए और वीडियो अच्छा लगा दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और आपको बता दूं हमारे जो पेन ड्राइव कोर्स हैं ये भी अवेलेबल हैं जिनसे आप घर बैठे तैयारी कर सकते हैं, लेकिन ये पेड कोर्सेज हैं। अगर आप हमारा कोई भी कोर्स खरीदना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट विजिट करें studyiq.com। I will see you in the next video. Till then take care and good bye.